यादि कौसेक धिटा रूट 10 हो तो सेज तिरकून मिथिये नुकात निकाले कौसेक धिटा रूट 10 है रूट 10 भाई वन लिख सकते हैं इसको कौसेक धिटा होता है करन बटे लंब यहां से हम अधार निकाल सकते हैं करन के स्कृर माइनस लंब के स्कृर करन है रूट 10 का स्कृर माइनस लंब एक एक का स्कृर रूट 10 का स्क्वाइर 10 हो जाएगा माइनस 1 का स्क्वाइर 1 यहां से अधार आ गया रूट 9 तीन आ गया अधार का फेलू कि यहां से निकाल सकते हैं सेज दुर्कुन मितिया निपात साइन ठीटा लंब बटे कर्ण होता है लंब है एक कर्ण है रूट 10 कोस ठीटा अधार बटे कर्ण होता है अधार बटे कर्ण अधार तीन कर्ण रूट 10 है टैन ठीटा लंब बटे अधार होता है लंब है एक अधार तीन कोड ठीटा टैन ठीटा का अफेजिट होता है कि अधार बटे लंब हो जाएगा को ठीटा कर्ण वटे अधार होता है कर्ण रूट 10 अधार तीरी इसे तरह आपका सभी तिरकुन मीधियान पात निकल चुका है चार नमबर कोशन कंपलीट आपका पांच नमबर कोशन है कि तरीफुट पीवर में कौन क्यूँ 90 डिग्री है यदि पीव 4 संटीमेटर की वर 3 संटीमेटर हो तो साइन और कॉसर कोट आर टेनली पी सेख भी तथा कोशेख पी का मान गयांद करें टैनली पी तथा कोट आर के मानों में क्या समंध है इसमें सबसे पहले हम त्रीफुट बना लेंगे त्रीफुट पी क्यूवर गिर जी नाई्टी डिग्री इसको यूमान लेते हैं 90 डिग्री है और इसकोering कर देते हैं इसको फीमाने क्यूंब इसको कर्मान लेते हैं इसको नुन्हार लिक्त हो गया पीकीव 4 cm है पीक्यू 4 cm है QR 3 cm है इसका हम त्रिफुष का कर्ब निकाल लेंगे कर्ण रूट अंदर लंब के स्क्वाइर पलस अधार के स्क्वाइर कोई एक को लंब माल लेते हैं कोई एक अधार चार के स्क्वाइर पलस तीन के स्क्वाइर 16 पलस 9 यहां से एच का माना जाएगा 25 एच का भेलू 5 आ गया यहां से साइन आठ निकाल सकते हैं साइन आर को कौन आर के रेस्पेक्ट में साइन का फेलू निकालना है कौन कौन आर लेते हैं इसका लंब पीक्यूव हो जाएगा साइन आर लंब बटे कर्ण पीक्यूव पीक्यूव बटे पी आर पीक्यूव कितना है चार पी यार का भीलू आया है पांच साइन निकल गया यहां से कौसार निकाल लेंगे कौसार अधार बटे कर्ण की वार बटे पी यार अधार है तीन कर्ण है पांच कौटर कौटर अधार बटे लंब पीक्यूव कि वार है तीन पीक्यूव है चार टैन पी का भेलू निकालना है कौन एंगल पी के रस्पेक्ट में टैन का भेलू अगर कौन इसको लेंगे पी को लेंगे तो लंब यह की वार हो जाएगा टैन पी लंब पटे अधार की वार बटे पीक्यूव की वार तीन है पीक्यूव चार है टैन पी तीन बटे चार हो गया उसके बाद सेख पी सेख पी कर्ण बटे अधार पी के रिस्पेक्ट में कर्ण कर्ण तो चेंज होता नहीं है तो कर्ण बटे अधार कर्ण पांच है अधार पी के रिस्पेक्ट में अधार फिक्यूव हो जाएगा तो चार यह सेख भी पच्वटे 4 हो गया को शेख पी कॉसिक पी कर्ण बटे लंब कर्ण है पांच लंब है तीन पी के रिस्पेक्ट में लंब हो जाएगा कि वार कॉसिक पी निकल गया अब पुछ रहा है टैन पी तथा कॉट आर के मानों में क्या संबंध है टैन पी तैन पी का भेलू रहा तीन बटे चार कॉट आर भेलू भी तीन बटे चार है टैन पी टैन पी इसकल टू कोटर है आपको पांच नंबर कोशन भी कंप्लीट हो चुका है